किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे गेहूं में खरपतवार को कंट्रोल करने के लिए सबसे बढ़िया आठ दवाइयों के बारे में। ये आठ दवाइयाँ तीन टाइप की मैंने यहाँ पर ली हैं। इनमें दो दवाइयाँ ऐसी हैं जो चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार को कंट्रोल करेंगी, दो दवाइयाँ ऐसी हैं जो संकरी पत्ती वाले यानी कि लंबी पत्ती वाले घास का सफाया करेंगी, और इसमें बची हुई चार दवाइयाँ ऐसी होंगी जो आपके खेत में चाहे किसी भी प्रकार का खरपतवार हो, चाहे चौड़ी पत्ती का चाहे संकरी पत्ती का, तो एक ही स्प्रे से सारा खरपतवार आपका नष्ट हो जाएगा, कंट्रोल हो जाएगा गेहूं में। तो चलिए एक एक करके इनके बारे में बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे जो चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार होते हैं, जैसे कि बथुआ, जंगली पालक, पत्थर चट्टा, सरसों। तो ये जो खरपतवार हैं चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार होते हैं। इन खरपतवारों की घास की पत्तियां चौड़ी होती हैं, तो इनको कंट्रोल करने के लिए हम टू फोर डी का प्रयोग कर सकते हैं। टू फोर डी अमाइन साल्ट जो अट्ठावन परसेंट असल फॉर्मुलेशन में आता है, उसका ही आपको प्रयोग करना है। अड़तीस परसेंट वाले का स्प्रे आपको नहीं करना है, इसके स्प्रे करने से बचना चाहिए। ये अगली फसल के जर्मिनेशन में दिक्कत देती है, यानी कि अगली फसल लगाओगे उसके बीज के अंकुरण होने में ये प्रॉब्लम करेगी, तो इसका प्रयोग आपको नहीं करना चाहिए। अगर हम बात करें टू फोर डी अमाइन साल्ट अट्ठावन परसेंट असल की, तो इसका प्रयोग आप कर सकते हो। डोज आपको चार सौ एम एल लेनी है एक एकड़ में। पानी आपको 150 से 200 लीटर जरूर लेना चाहिए अच्छे रिजल्ट के लिए एक किले में, एक एकड़ में। अगर बात करें दूसरी स्प्रे की, जो चौड़ी पत्ती के लिए मैंने आपको बताया, तो मेट सल्फ्यूरोन मिथाइल 20 परसेंट डब्ल्यू पी फॉर्मुलेशन में आती है, जो डुपोंट की अलगरीब के नाम से आती है, काफ़ी फेमस है चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार के लिए। इसके अलावा इफ्को कंपनी की मकोटो के नाम से आती है। इन दोनों में ही मेट सल्फ्यूरोन मिथाइल 20 परसेंट डब्ल्यू पी फॉर्मुलेशन में आता है और अच्छा कंट्रोल देती है चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार के ऊपर गेहूं की फसल में। इसकी डोज 8 ग्राम प्रति एकड़ की होती है, 150 से 200 लीटर पानी के साथ में आपको प्रयोग करना चाहिए। ये जो मैं आपको टेक्निकल बताता हूँ, ये आपको ढेर सारी कंपनियों का अलग-अलग नाम से मिल जाएगा। अलगरीब और मकोटो के नाम के अलावा और दूसरी कंपनियों का दूसरे नाम से मिलेगा। जो आपको ठीक रेट में पड़े कोई अच्छी कंपनी का ही खरीद कर स्प्रे करना। तीसरी स्प्रे की अगर हम बात करें, ये संकरी पत्ती जो लंबी पत्ती वाले खरपतवार होते हैं उनकी यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। तो संकरी पत्ती वाले खरपतवार के लिए क्लोडिनाफोप प्रोपरजाइल 15 परसेंट डब्ल्यू पी फॉर्मुलेशन में जो आता है, ये सिजेंटा कंपनी का टॉपिक के नाम से आता है, सवाल कंपनी का टोपल के नाम से आता है। तो इन दोनों में ही टॉपिक और टोपल दोनों में ही क्लोडिनाफोप प्रोपरजाइल 15 परसेंट डब्ल्यू पी फॉर्मुलेशन में आता है। जो आपको सस्ता पड़े वो आप लेना। अगर हम डोज की बात करें तो 160 ग्राम एक एकड़ में डालनी चाहिए। पानी की मात्रा आपको 120 से 150 लीटर रखनी है। इसके बाद में नंबर चार पर संकरी पत्ती के लिए हमारे पास में एक स्प्रे आती है सल्फोसल्फ्यूरोन पिचहत्तर परसेंट डब्ल्यू जी फॉर्मुलेशन में। ये सुमिटोमो कंपनी की लीडर के नाम से आती है, गरडा कंपनी की सफल पिचहत्तर के नाम से आती है। दोनों में ही सल्फोसल्फ्यूरोन होता है, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना, जहां पर आप गेहूं के बाद में अगली फसल जवार, बाजरा, लोबिया, मक्का या मूंग उगाने वाले हो तो उस ज़मीन के अंदर, उस खेत के अंदर आपको ये स्प्रे बिल्कुल भी नहीं करनी है गेहूं की फसल में, नहीं तो अगली फसल के जर्मिनेशन में दिक्कत आएगी अगर आप बाजरा, जवार, लोबिया, मक्का और मूंग अगर उस ज़मीन में लगाते हो तो ये चीज़ ध्यान में रखना। अदरवाइज आप सल्फोसल्फ्यूरोन का स्प्रे कर सकते हो अगर आपको अगली फसल कपास या गंवार जैसी फसलें लगानी है तो। अगर इसकी डोज की बात करें तो तेरह ग्राम एक एकड़ में इसकी डोज रहेगी। पानी की मात्रा 150 से 180 लीटर आपको एक एकड़ में लेनी है। बढ़िया रिजल्ट देती है ये भी। ये तो बात हुई जो है चौड़ी पत्ती और संकरी यानी कि लंबी पत्ती वाले खरपतवार के लिए अलग अलग दो दवाइयों के बारे में, यानी कि दो चौड़ी पत्ती के लिए, दो संकरी पत्ती के लिए, टोटल चार दवाइयों की हमने यहाँ पर बात कर ली है। अब बात करेंगे मिक्स कॉम्बिनेशन की, यानी कि एक ही स्प्रे में चौड़ी पत्ती का खरपतवार भी नष्ट हो जाएगा और संकरी पत्ती का, लंबी पत्ती का खरपतवार भी नष्ट हो जाएगा। चाहे कितना भी कैसा भी खरपतवार हो, केवल एक स्प्रे में ही आपका काम चल जाएगा। तो चौड़ी और संकरी यानी कि लंबी दोनों प्रकार की पत्ती वाले खरपतवार के लिए आप जो टू फोर डी अमाइन मैंने आपको अट्ठावन परसेंट वाली बताई थी, एक तो आपको वो लेनी है चौड़ी पत्ती के लिए ढाई सौ एम एल, और इसके साथ में आपको मिक्स करनी है संकरी पत्ती वाली क्लोडिनाफोप प्रोपरजाइल पंद्रह परसेंट डब्ल्यू पी फॉर्मुलेशन में जो मैंने आपको बताई, ये सौ ग्राम लेनी है। तो इन दोनों का अलग अलग बर्तन में घोल बनाकर और आपको स्प्रे पंप के अंदर मिलाकर इनका छिड़काव कर देना है, स्प्रे कर देना है। तो आपका जो है चौड़ी पत्ती का भी और संकरी पत्ती का भी सभी प्रकार का खरपतवार नष्ट हो जाएगा, कंट्रोल हो जाएगा। 150 से 200 लीटर पानी की मात्रा आपको एक एकड़ में ज़रूर रखनी है बढ़िया रिजल्ट के लिए। ये हमने बात करी दोनों के लिए। इसके अलावा कुछ ऐसी दवाइयाँ भी आती हैं जिनमें दो प्रकार के टेक्निकल होते हैं, मिक्स कॉम्बिनेशन होता है उनका चौड़ी पत्ती के लिए और संकरी पत्ती के लिए। आपको अलग अलग मिक्स करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ऑलरेडी वो मिक्स होता है दोनों का। जैसे अगर हम सवाल कंपनी का जो संदेश आता है और यूपीएल कंपनी का वेस्टा आता है, तो इन दोनों ही दवाइयों के अंदर क्लोडिनाफोप प्रोपरजाइल पंद्रह परसेंट ये संकरी पत्ती को कंट्रोल करेगा और मेट सल्फ्यूरोन मिथाइल एक परसेंट ये चौड़ी पत्ती को कंट्रोल करता है। इन दोनों टेक्निकल का मिक्स कॉम्बिनेशन आता है सवाल के संदेश में और यूपीएल के वेस्टा में। तो इनमें से कोई भी आप ले सकते हैं जो आपको सस्ता पड़े। इनकी डोज की बात करें तो 160 ग्राम एक एकड़ में इसकी डोज रहती है, 150 से 200 लीटर पानी की मात्रा के साथ में।
इसके अलावा नंबर सातवें पर आता है हमारे पास में जो यूपीएल कंपनी की टोटल के नाम से आती है और सवाल कंपनी की सटासठ के नाम से आती है। इन दोनों ही प्रोडक्ट के अंदर सल्फोसल्फ्यूरोन पिचहत्तर परसेंट और इसके साथ ही मेट सल्फ्यूरोन पाँच परसेंट डब्ल्यू जी फॉर्मुलेशन में आता है। तो ये दोनों टेक्निकल जो हैं, सल्फोसल्फ्यूरोन मैंने आपको पहले बताया था संकरी पत्ती के लिए है, मेट सल्फ्यूरोन चौड़ी पत्ती के लिए होता है। तो इनका कॉम्बिनेशन आता है टोटल में और सटासठ में, जो आपको सस्ती पड़े वो आप लेना। दोनों ही ब्रांड जो है काफ़ी अच्छे हैं, बढ़िया जो क्वालिटी आती है। 16 ग्राम की डोज रहेगी एक एकड़ में, 150 से 200 लीटर पानी की मात्रा के साथ में आपको इसका स्प्रे करना है, बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। लेकिन इसमें भी सल्फोसल्फ्यूरोन है तो आपको ध्यान रखना है, अगर आप गेहूं के बाद में अगली फसल जवार, बाजरा, लोबिया, मक्का और मूंग उगाते हो उसी ज़मीन में जहां पर गेहूं लगा रखा है, तो उस ज़मीन में सल्फोसल्फ्यूरोन वाले टेक्निकल का स्प्रे नहीं करना है, नहीं तो इन फसलों के जर्मिनेशन में दिक्कत आएगी। लेकिन आपको अगर गंवार लगाना है बाद में, गेहूं के बाद में आपको नरमा लगाना है, कपास लगानी है, तो आप सल्फोसल्फ्यूरोन का स्प्रे भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद में जो हमारी लास्ट दवाई है क्लोडिनाफोप प्रोपरजाइल और इसके साथ में मेट्रीब्यूजियन आता है, इन दोनों का मिक्स कॉम्बिनेशन आता है। एक तो ये यूपीएल कंपनी का सगुन 2111 के नाम से आता है, काफ़ी फेमस प्रोडक्ट है, काफ़ी किसान भाई यूज़ करते हैं, बढ़िया रिजल्ट आता है सगुन 2111 का भी। अगर इसके अंदर टेक्निकल की बात करें तो इसमें क्लोडिनाफोप प्रोपरजाइल 12 परसेंट आता है और मेट्रीब्यूजिन इसमें बयालीस परसेंट आता है डब्ल्यू जी फॉर्मुलेशन में। इसकी डोज रहेगी 200 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। इसके अलावा ये दोनों सेम टेक्निकल आते हैं क्रिस्टल कंपनी के ए सी एम नाइन के अंदर, लेकिन इसमें परसेंटेज थोड़ी सी अलग रहती है टेक्निकल की। इसमें क्लोडिनाफोप 9 परसेंट होता है और मेट्रीब्यूजिन इसमें 20 परसेंट होता है डब्ल्यू पी फॉर्मुलेशन में, तो इसकी डोज भी थोड़ी अलग रहेगी। इसकी डोज 240 ग्राम एक एकड़ में रहेगी, 150 से 120 लीटर के आसपास पानी आप रख सकते हो। 120 से 150 के आसपास आपको इसमें पानी ज़रूर लेना है अच्छे रिजल्ट के लिए। तो इस प्रकार से इस वीडियो में हमने बात करी चौड़ी पत्ती वाले घास के लिए अलग दवाइयाँ बताई, संकरी पत्ती यानी कि लंबी पत्ती वाले घास के लिए दो अलग दवाइयाँ बताई और चार दवाइयाँ मैंने आपको ऐसी बताई जो चाहे चौड़ी पत्ती का घास हो चाहे संकरी लंबी पत्ती का घास हो, सभी का सफाया कर देगी एक ही स्प्रे से। तो इनमें से आपको जो सस्ता पड़े, जो अच्छा लगे, जो अच्छी ब्रांड का आपको लेकर स्प्रे करना है ताकि आपको रिजल्ट भी बढ़िया मिले। तो इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। किस टॉपिक के ऊपर अगली वीडियो चाहिए नीचे कमेंट में बताना। अगर आपको कोई जानकारी समझ ना आई हो तो नीचे कमेंट आप कर सकते हो, आपको रिप्लाई मिलेगा। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। नमस्कार।